नमस्कार, मैं साकित कुमार, Navbharat Times देख रहे हैं। बिहार में सियासी घमासान के बीच राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ती हुई दिख रही है। अब महागठबंधन की जो सरकार है, जिसमें नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव थे, वो सरकार अब लगभग टूटने के कगार पर आ चुकी है और जो स्थिति बनी हुई है उसमें यह साफ है कि अब लालू यादव और नीतीश कुमार में डाइवोर्स फाइल करने जैसी स्थिति बन चुकी है। लालू यादव ने लगातार पांच बार नीतीश कुमार को फ़ोन किया, लेकिन ना तो नीतीश कुमार ने उस फ़ोन का जवाब दिया, ना ही कॉल बैक किया। इस वक्त हम राजभवन के पास मौजूद हैं, दूसरी तरफ सीएम हाउस एक अन्य मार्ग है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि सुबह है, बिहार में कड़ाके की ठंड हो रही है और इस कड़ाके की ठंड के बीच में अब सियासी घमासान जो है वो लगभग लगभग पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब जो सत्ता परिवर्तन है वो होने वाला है। आपको ये बताते चले कि जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने पांच बार नीतीश कुमार को फ़ोन किया, लेकिन नीतीश कुमार ने एक भी कॉल का जवाब नहीं दिया। और जिस तरीके से अब लालू प्रसाद यादव की जो स्थिति बनी हुई है वो नीतीश और तेजस्वी की जो सरकार थी उसे बचाने के कगार पर लगे हुए हैं। लगातार लालू प्रसाद यादव कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से सरकार को बचाया जाए, लेकिन यह अब बचने जैसा संभव नहीं है, क्योंकि नीतीश कुमार पूरी तरीके से मूड बना चुके हैं कि एक बार फिर से एनडीए यानी कि बीजेपी का दामन थाम रहे हैं। एक तरफ जहां बीजेपी लगातार यह दावा कर रही थी कि अब नीतीश कुमार के लिए दरवाजे बंद हो चुके हैं, तो वहीं कल सुशील कुमार मोदी ने यह साफ कर दिया कि कभी भी राजनीति में दरवाजे परमानेंट बंद नहीं होते, ज़रूरत के हिसाब से, परिस्थितियों के हिसाब से दरवाजे बंद और खुलते रहते हैं। लेकिन लालू प्रसाद यादव जिस तरीके से सरकार बचाने की कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन नीतीश कुमार कई फ़ोन किया लालू यादव ने, लेकिन एक भी फ़ोन का जवाब नहीं दिया। विश्वसनीय सूत्र बताते हैं कि लालू प्रसाद यादव लगातार इस कोशिश में है कि नीतीश कुमार से बात हो जाए, मगर ऐसा अब तक दोनों नेताओं के की बात नहीं हो सकी है। बताते चले कि कल राजद के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने भी यह बात मीडिया के सामने आकर कही कि नीतीश कुमार राजद के नेताओं से बात नहीं कर रहे हैं, उन्हें कई फ़ोन किया गया है, वक्त आ, मांगा गया है, लेकिन जिस तरीके से शिवानंद तिवारी वक्त मांग रहे थे, क्योंकि उन्होंने भी कल कहा कि हम लगातार नीतीश कुमार से संपर्क करने की कोशिश कर रहे थे, बात किया, लेकिन नीतीश कुमार की तरफ से वक्त नहीं दिया जा रहा है। क्योंकि एक तरफ जहां राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव हैं, वो इस लगे हुए हैं कि किस तरीके से बिहार की मौजूदा सरकार को बचाया जाए, लगातार फ़ोन कर रहे हैं, लेकिन एक भी फ़ोन का जवाब नीतीश कुमार नहीं दे रहे हैं। शिवानंद तिवारी ने भी वक्त मांगा कि वक्त मिले तो नीतीश कुमार से बातचीत की जा सकती है, लेकिन नीतीश कुमार की तरफ से जो है वो वक्त नहीं मिला है। देखिए तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, जो हलचल है वो हलचल अब तेज हो चुकी है। कभी भी किसी भी वक्त नीतीश कुमार जो है वो राजभवन आ सकते हैं और जो सरकार बदलने की जो स्थिति बनी हुई है उस पर मुहर लग सकती है। लेकिन नीतीश कुमार राजद के किसी भी नेता से बात नहीं कर रहे हैं और ना ही लालू यादव का फ़ोन उठा रहे हैं। राबड़ी आवास से यह खबर निकलकर सामने आई है कि नीतीश कुमार ने लालू प्रसाद यादव से बात करने से भी इनकार कर दिया है। अब लालू यादव की बेचैनी बढ़ती हुई दिख रही है। मिली जानकारी के अनुसार लालू यादव ने नीतीश कुमार को पाँच बार फ़ोन किया, लेकिन उन्होंने तो उनके फ़ोन का कोई जवाब नहीं दिया, ना ही बाद में कॉल बैक किया, जिसकी वजह से लालू प्रसाद यादव की बेचैनी बढ़ी गई है। और अब लालू प्रसाद यादव की जो कोशिश है कि मौजूदा सरकार को बचाया जाए, वो इसमें कहीं ना कहीं पूरी तरीके से नाकामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं। अब तो ये आने वाले वक्त में ही पता चल जाएगा कि आखिरकार नीतीश कुमार किस ओर करवट लेते हैं। लेकिन जिस तरीके से बिहार में कड़ाके की ठंड है, जो घना कुहासा है, जो विजिबिलिटी जिस तरीके से कम है, ठीक उसी प्रकार अब बिहार की राजनीति में भी विजिबिलिटी जो है वो कम दिखाई दे रही है। लालू प्रसाद यादव लगातार सरकार बचाने की कोशिश में है, लेकिन सरकार अब बचने के कगार पर नहीं है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। Navbharat Times के साथ बने रहे। पटना से साकेत कुमार।